हेलो दोस्तों, हिंदी मिरर पर फिर से आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सब? दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए हिंदी निबंध के क्वेश्चंस लेकर आए हैं और हमें उम्मीद है कि ये क्वेश्चंस आपको बहुत पसंद आएँगे। और ये क्वेश्चंस हमने जो निबंध, आपको पता है कि निबंध का विकास जो हुआ वह चार कालों में विभक्त किया गया है, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग और शुक्लोत्तर युग। हमने इन्हीं, हमने इन चारों जो भागों में विभक्त हुआ है, इन चारों ही भागों से, कालों से आपके जो है लेखकों को लिया है और उनके निबंधों को भी लिया है। जितने भी क्वेश्चंस हैं वो सारे बहुत ही सिलेक्टेड आपके प्रश्न लिए गए हैं, इसलिए आप पूरी वीडियो को ज़रूर देखना। हो सकता है जो निबंध मैं आपको बताऊं आज लेखकों के, वो आपने अभी तक कहीं नहीं पढ़े हों, तो आप उनको अच्छे से देखना और जो है अगर आपको लगे कि ये नोट डाउन करने लायक हैं तो आप इनको नोट डाउन भी करें, जिससे आपके इन फ्यूचर भी ये रखे रहें, आपके काम आए। तो अगर वीडियो पसंद आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर करें। जो आज चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे नए वीडियो के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहें। साथ में जो है बेल आइकन को भी हिट कर दें। चलिए लेते हैं पहला प्रश्न। महावीर प्रसाद द्विवेदी ने सरस्वती पत्रिका का संपादन कब संभाला था? 1900 में, 1902 ईस्वी में, 1903 ईस्वी में या फिर 1910 ईस्वी में? तो आपका तेरह का जो उत्तर होगा आपका सी, 1903 में। ठीक है, 1900 में किसके पास था ये आप बताएंगे कि 1900 में किसके पास था। 1903 में इनके पास आया था, लेकिन 1900 से शुरू हो चुका था, तो उसमें कब किसने संभाला था? बेकन विचार रत्नावली किसकी रचना है? बेकन, महावीर प्रसाद द्विवेदी, भारतेंदु जी या फिर आचार्य शुक्ल जी की? तो 14 का आपका उत्तर होगा बी, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की। ये भी क्वेश्चन देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का बन गया, ये भी महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का बन गया। तो आपको यहाँ पर दो क्वेश्चंस एक साथ मिल गए इनके बारे में। चलिए अगला प्रश्न है, निम्न से कौन द्विवेदी युग का निबंधकार है? माधव प्रसाद मिश्र, बाबू श्याम सुंदर दास या फिर अध्यापक पूर्ण सिंह या फिर उपर्युक्त सभी? तो बताना है इसमें। तो इसमें जो है आपके द्विवेदी युग के जो निबंधकार हैं ये सभी हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए अगला प्रश्न लेते हैं। कछुआ धर्म के लेखक कौन है? अध्यापक पूर्ण सिंह, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, बाबू श्याम सुंदर दास या पदम सिंह शर्मा? तो आपको बताना है कछुआ धर्म के लेखक कौन है। तो 16 का आपका उत्तर होगा बी, चंद्रधर शर्मा गुलेरी जी। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है आपका, ये सीक्वेंस के ऊपर मत जाना क्योंकि मैंने जो क्वेश्चंस लिए हैं वो जो अच्छे प्रश्न हैं, सिलेक्टेड प्रश्न हैं वही लिए हैं जिनका मुझे लगता है कि ये क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, कन्यादान पवित्रता नामक निबंधों के लेखक कौन है? श्याम सुंदर दास, संपूर्णानंद या फिर माधव प्रसाद मिश्र या फिर अध्यापक पूर्ण सिंह। तो सेवनटीन का आपका उत्तर होगा डी। इनके जो है कन्यादान भी है और पवित्रता भी है, ये दो निबंध आपको इनके बारे में पता चल गए हैं कि ये इनके अध्यापक पूर्ण सिंह जी के लिखे हुए हैं। गोबर गणेश संहिता किसके निबंध संकलन का नाम है? चंद्रधर शर्मा गुलेरी, माधव प्रसाद मिश्र, विष्णु प्रभाकर या फिर महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो आपका अट्ठारह का उत्तर होगा ए, चंद्रधर्मा शर्मा गुलेरी जी का गोबर गणेश संहिता निबंध संकलन है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारतीय साहित्य की विशेषताएँ। भारतीय साहित्य की विशेषताएँ नामक निबंध किसने लिखा है? पद्म सिंह शर्मा, वासुदेव शरण अग्रवाल, संपूर्णानंद या फिर बाबू श्याम सुंदर दास जी। तो बताइए नाइनटीन का क्या उत्तर होगा? तो नाइनटीन का आपका उत्तर होगा बाबू श्याम सुंदर दास जी। ठीक है, आपका ये हो गया, ये भी आपका प्रश्न बहुत अच्छा है। रसज्ञ रंजन, ठीक है, इम्पोर्टेंट है ये, इसको नोट कर लेना आप। किस निबंधकार के निबंध संकलन का नाम है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, श्याम सुंदर दास, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर डॉक्टर संपूर्णानंद। तो बताइए दोस्तों किसका है ये रसज्ञ रंजन? तो ये किसका है? ट्वेंटी का आपका उत्तर होगा सी, महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का रसज्ञ रंजन। नोट कर लेना इसको, बहुत अच्छा प्रश्न है ये। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। इनमें से कौन सा निबंध अध्यापक पूर्ण सिंह का नहीं है? तो ये बताना है इसमें आपको। आचरण आचरण की सभ्यता, मजदूरी और प्रेम, लज्जा और ग्लानि या फिर कन्यादान। तो चार ऑप्शन है, यानी कि एक नहीं है, तीन इन्हीं के लिखे हुए हैं, दो हम इनके ऊपर पढ़कर भी आ रहे हैं अभी। तो ट्वेंटी थ्री का आपका उत्तर होगा सी। अब ये लज्जा और ग्लानि किसका है? निबंध के क्वेश्चंस मैंने आपको भी बताया था, उसमें मैं अभी पुस्तकों के भी अभी वीडियो बनाई थी, उसमें मैंने बताया था कि जो है मैंने क्वेश्चंस टीजीटी पीजीटी की भी एक सीरीज चला रखी है, वहाँ पर भी ये क्वेश्चंस आपके आते हैं, क्योंकि ये सब मिले जुले ही होते हैं, हिंदी के सभी में एक तरह से क्वेश्चंस आते हैं। तो आपके लज्जा और ग्लानि का वहाँ पर भी मैंने समझा रखा है क्वेश्चंस, तो ये रामचंद्र शुक्ल जी द्वारा है। ठीक है, अगला प्रश्न है, शिक्षा का उद्देश्य नामक निबंध के लेखक इनमें से कौन है? संपूर्णानंद, अध्यापक पूर्ण सिंह, पदम सिंह शर्मा या फिर बाबू श्याम सुंदर दास जी। तो ट्वेंटी फोर का आपका होगा ए, संपूर्णानंद जी। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इसको भी आप नोट डाउन करें। अगला प्रश्न है आपका, इनमें से कौन सा निबंधकार लाक्षणिक भाषा के लिए जाना जाता है? बताइए। महावीर प्रसाद द्विवेदी, अध्यापक पूर्ण सिंह, पदम सिंह शर्मा, भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र। तो ट्वेंटी फाइव का आपका उत्तर होगा बी, अध्यापक पूर्ण सिंह। कौन सी लाक्षणिक भाषा के लिए जाने जाते हैं और इनके निबंध के बारे में आप ऊपर पढ़ चुके हैं, कम से कम इनके पांच निबंध आपको बता दिए गए हैं ऊपर, तो उनको आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। इनके निबंध भी काफ़ी पूछे जाते हैं। फिर देखिए इन्हीं के बारे में क्वेश्चंस आ गया नेक्स्ट भी।
अध्यापक पूर्ण सिंह किस वर्ग के निबंधकार हैं? भावात्मक, वर्णात्मक या फिर विवर्णात्मक? एक मिनट, पढ़ते हैं इसको। भावात्मक निबंधकार, वर्णात्मक निबंधकार या फिर विवर्णात्मक या फिर ललित निबंधकार। तो आपको बताना है किस तरह के निबंधकार हैं। तो आपका ट्वेंटी सिक्स का आपका उत्तर होगा ए, भावात्मक निबंधकार। किस निबंधकार के निबंधों को हिंदी निबंध का आदर्श कहा जाता है? डॉक्टर नगेंद्र शांति प्रिय द्विवेदी, शांति प्रसाद द्विवेदी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी। तो ट्वेंटी सेवन का आपका उत्तर होगा सी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंधों को हिंदी निबंध का आदर्श कहा जाता है। बताइए क्यों कहा जाता है ऐसा? चलिए अगला प्रश्न आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का ही है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल का निबंध संकलन इनमें से कौन सा है? रसज्ञ रंजन, पता है ये ऊपर आ चुका, ये तो होगा ही नहीं। रस आकेटेक, विचार और वितर्क या फिर चिंतामणि। तो इसमें जो उनका निबंध संकलन है यह चिंतामणि है। अब देखिए ये रसज्ञ रंजन तो आप ऊपर पढ़ ही चुके हैं, किसका है? महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का। अब है रसाकेटेक की बात आई तो ये है कुबेरनाथ जी का, ठीक है, इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं कुबेरनाथ जी का। फिर है विचार और वितर्क, ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का, इसको आप नोट कर लें। हजारी प्रसाद, एक मिनट इधर लिख देते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का है। और रसाकेट जो है वो कुबेरनाथ जी का है, इसको आप नोट डाउन कर लें। रसज्ञ रंजन आपका ऊपर अभी बताया है, ये महावीर प्रसाद द्विवेदी जी का है, ठीक है, इन तीनों को आप नोट कर लें। चलिए अगला प्रश्न पे चलते हैं। काव्य में रहस्यवाद निबंध किस लेखक का है? जयशंकर प्रसाद, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नामवर सिंह। तो बताइए काव्य में रहस्यवाद, ये मैंने चिंतामणि के जितने भी निबंध हैं ये मैं सब करा चुकी हूँ। तो ये टी आपकी पीजीटी टीजीटी की सीरीज में क्वेश्चंस अब बहुत कराए हैं मैंने, उसमें आप जाकर देखें। पूरा चिंतामणि में जो निबंध हैं सत्रह दस जितने भी हैं वो मैंने कराए हैं। जयशंकर प्रसाद, महादेवी वर्मा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, डॉक्टर नामवर सिंह। तो बताइए, तो आधे बच्चे तो मेरा जो है मैंने जो एक्सप्लेन किया उसमें ही आंसर समझ गए होंगे, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। रसमीमांसा किसके निबंधों का संकलन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल, महादेवी वर्मा, श्याम सुंदर दास या फिर डॉक्टर नगेंद्र जी। तो ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का है, इसको भी आप नोट डाउन करें, इसको भी आप नोट डाउन करें, बहुत ही खास क्वेश्चन हैं ये। मनोविकार संबंधी निबंध इनमें से किस लेखक ने लिखे हैं? प्रताप नारायण मिश्र, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर हरिशंकर परसाई जी। तो थर्टी टू का भी आपका आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी को ही जाता है आंसर। मनोविकार संबंधी निबंध इन्हीं के लिखे हुए हैं। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं।
आत्मनेपद के रचनाकार का नाम बताइए। आत्मनेपद के रचनाकार का नाम बताना है। डॉक्टर नगेंद्र अज्ञेय, निर्मल वर्मा या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। बताइए दोस्तों, क्या होगा इसका आंसर? डॉक्टर नगेंद्र अज्ञेय, निर्मल वर्मा या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी। फिफ्टी टू का आपका उत्तर होगा बी, अज्ञेय। ठीक है, जो ये लिखा हुआ है निबंध, ये इनके द्वारा लिखा गया है। एक चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। लिखी कागद कोरे किसका निबंध संग्रह है? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी, शांति प्रिय द्विवेदी, डॉक्टर रामविलास शर्मा या फिर अज्ञेय। बताइए दोस्तों इसका क्या आंसर होगा? लिखी कागद कोरे। फिफ्टी थ्री का आपका उत्तर है डी, अज्ञेय जी का। देखिए ऊपर भी जो प्रश्न आया था आपका, ये वाला जो आपका निबंध था आत्मनेपद, ये भी अज्ञेय जी का था और फिर लिखी कागद कोरे ये भी अज्ञेय जी का है। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। ये भी अज्ञेय जी से ही आ गया है। इनमें से कौन सा अज्ञेय का निबंध संग्रह नहीं है? भवंती या फिर सबरंग और कुछ राग या फिर संवत्सर या फिर संचारणी। तो 54 का आपका उत्तर अब आपको पता है कि एक नहीं होगा, बाकी तीन इन्हीं के हैं। तो 54 का आपका उत्तर होगा डी। ठीक है, ये संचारणी आपको बताना है ये किसके द्वारा लिखा गया है। ऊपर मैंने आपको बताया है क्वेश्चंस, लेकिन मैं बता दूं आपको इसका भी संचारणी का ये किसके द्वारा लिखा गया है। अगर आप बताएं तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन मैंने देखा है कि मैं बच्चों से पूछती हूँ लेकिन मुझे आंसर नहीं मिलते हैं कमेंट बॉक्स में, तो इसलिए मैंने आज आंसर भी बता ही रही हूँ साथ के साथ। तो संचारणी के हैं शांति प्रिय द्विवेदी। ठीक है, इसको आप नोट डाउन कर लें, शांति प्रिय द्विवेदी। अगर आप सर्च करके मुझे बताएं तो आंसर मुझे बहुत अच्छा लगेगा, लेकिन कोई भी रिप्लाई नहीं करता है मेरे कहने के बाद भी। चलिए अगला प्रश्न है, स्मृति लेखा अज्ञेय जी के किस प्रकार के निबंधों का संकलन है? इसमें आपको बताना है कि स्मृति लेखा के बारे में कि अज्ञेय जी के किस प्रकार के निबंधों का संकलन है। ललित निबंध है, संस्मरणात्मक निबंध है, भावात्मक निबंध है या फिर विचारात्मक निबंध है। तो 55 का आपका उत्तर होगा बी, संस्मरणात्मक निबंध है। कौन सा? स्मृति लेखा। कौन तू फुलवा बीनन हारी किसका निबंध संग्रह है? अज्ञेय, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विवेकी राय या फिर विद्यानिवास मिश्र। तो आपको इसमें बताना है कौन तू फुलवा बीनन हारी। बहुत अच्छा प्रश्न है ये भी, ठीक है। तो इसमें बताइए किसका है 56, तो इसके हैं लेखक विद्यानिवास मिश्र, ये इनका निबंध संग्रह है। चलिए अगला प्रश्न, इनमें से कौन विद्यानिवास मिश्र का निबंध संकलन नहीं है? अग्निरथ, लागो रंग हरो, महाभारत महाभारत का काव्यार्थ या फिर संवत्सर।
तो ये तो मैं अभी आपको बताकर आई रही हूँ। संवत्सर के बारे में आपने पीछे पढ़ा भी है अभी। तो फिफ्टी सेवन का आपका नहीं है तो वो कौन सा है? डी। सभी बच्चे समझ गए होंगे। संवत्सर देखिए यहाँ पर ये अज्ञेय जी का निबंध संग्रह में आया था, यहाँ पर ये देखिए संवत्सर आया था ना, और यहाँ पर संचारणी मैंने आपको भी बताया था कि ये किसका है। तो यहाँ पर देखिए संवत्सर के बारे में पूछा है, कहाँ गया ये, ये रहा, इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं। हाँ ये रहा, देखो तो इसका ये उत्तर होगा, नहीं है तो ये किसका है? अज्ञेय जी का है। कुछ क्वेश्चंस मिले जुले रहते हैं, कई बार आपके जो एग्जाम्स में आते हैं क्वेश्चंस वो भी इसी तरह से आते हैं कि आपका जो पहले क्वेश्चन पूछता है सो तो कई क्वेश्चन छोड़कर उसका आंसर वहीं पर छुपा हुआ होता है, लेकिन हमारी देखने का नज़रिया अगर सही होगा तो हम आंसर सही लगा कर आएँगे। नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र किसका निबंध संग्रह है? डॉक्टर नगेंद्र विद्यानिवास मिश्र, गजानन माधव मुक्तिबोध या फिर निर्मल वर्मा। तो 58 का आपका उत्तर होगा सी, गजानन माधव मुक्तिबोध। इसको भी नोट करिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये भी। चलिए अगले प्रश्न पर, संस्कृति और साहित्य नामक निबंध संकलन इनमें से किस निबंधकार का है? तो बताइए दोस्तों, रामविलास शर्मा, डॉक्टर नगेंद्र, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्यानिवास मिश्र। तो 108 का आपका उत्तर होगा ए, रामविलास शर्मा। ठीक है, रसात्मक बोध के विविध रूप नामक निबंध इनमें से किस संकलन में है? चिंतामणि भाग एक, चिंतामणि भाग दो, रसमीमांसा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो 109 का आपका उत्तर होगा ए, चिंतामणि भाग एक। अब चिंतामणि भाग एक में कितने निबंध हैं, चिंतामणि भाग दो में कितने निबंध हैं, फिर उसके भी भाग बने हुए हैं। अगर आपको पता है तो डिस्क्रिप्शन में मुझे बताइए, बस इतना ही बता दीजिए कि चिंतामणि भाग एक में कितने निबंध हैं, चिंतामणि भाग दो में कितने निबंध हैं। ठीक है, आम्र मंजरी किस वर्ग का निबंध है? विचारात्मक, वर्णात्मक, विवर्णात्मक, आत्मपरक। तो 110 का आपका उत्तर होगा डी, यह उत्तर है आत्मपरक। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, और नहीं है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। मेरी दैनिकी का एक पृष्ठ, मेरी दैनिकी का एक पृष्ठ इनमें से एक निबंधकार का निबंध है। रामचंद्र शुक्ल, बाबू गुलाब राय, जैनेन्द्र या फिर दिनकर। तो 133 का आपका उत्तर होगा बी, बाबू गुलाब राय। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं आपके। विद्यानिवास मिश्र का निबंध संग्रह तुम चंदन हम पानी कब प्रकाशित हुआ? 1953 ईस्वी में, 1957 ईस्वी में या 1960 ईस्वी में या 1965 या उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ पैंसठ कब हुआ? 134 का आपका होगा बी, उन्नीस सौ सत्तावन में। कब? विद्यानिवास मिश्र का निबंध संग्रह जो है तुम चंदन हम पानी, इसको भी नोट डाउन करो। चलिए अभी थोड़ा हमें पीछे जाना पड़ेगा। फिफ्टी फिफ्टी प्रश्न कहाँ पर है? है ही नहीं। चलिए आगे चलते हैं जहाँ पर हम थे। हाँ यहाँ थे हम। हम्म ये हो चुका आपका। फिर आपका अगला प्रश्न ये चल रहा है, आम्र मंजरी, ये हो चुका आपका, ये चल रहा है। हाँ ये वाला प्रश्न आपका हो चुका है। विद्यानिवास मिश्र का निबंध संग्रह तुम चंदन हम पानी, ये वाला आपका हो चुका। फिर है आपका वन थर्टी फाइव क्वेश्चन, इतिहास और संस्कृति की पृष्ठभूमि लिखने वाला निबंधकार इनमें से कौन है? भगवत शरण उपाध्याय, रामवृक्ष मैनपुरी, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर कुबेरनाथ राय। तो आपको बताना है कि इतिहास और संस्कृति की पृष्ठभूमि पे लिखने वाला निबंधकार इनमें से कौन सा है। तो 135 का आपका उत्तर होगा ए, भगवत शरण उपाध्याय जो हैं वो इतिहास और संस्कृति की पृष्ठभूमि पर निबंध लिखते हैं। अगला प्रश्न है, विषाद योग किस निबंधकार का संकलन है? धर्मवीर भारती, विद्यानिवास मिश्र, कुबेरनाथ रॉय या फिर लक्ष्मीकांत झा। तो 136 का आपका उत्तर होगा सी, कुबेरनाथ रॉय। इनके पीछे आप मैं को, आपको निबंध बताकर भी आ रही हूँ। कुटी चातन के नाम से किस निबंधकार ने कुछ निबंध लिखे हैं? अज्ञेय, विद्यानिवास मिश्र, डॉक्टर नगेंद्र, हरिशंकर परसाई। तो आपका 137 का उत्तर क्या होगा? ए, अज्ञेय जी। ठीक है, इन्होंने कुट्टी चातन के नाम से निबंध, कुछ ही निबंध लिखे हैं। अब वो निबंध कौन से हैं कुट्टी चातन नाम से जो इन्होंने लिखे हैं, अगर आपको पता है तो बताइए डिस्क्रिप्शन उसमें कमेंट बॉक्स में। भवंती किस निबंधकार का संकलन है? कुबेरनाथ राय, विजयदेव नारायण शाही, अज्ञेय या फिर डॉक्टर नगेंद्र। तो वन थर्टी एट का आपका उत्तर होगा सी, अज्ञेय। भवंती जो है अज्ञेय जी का है। धरती गाती है के लेखक देवेंद्र सत्यार्थी, भदंत आनंद कौशल्यायन, वासुदेव शरण अग्रवाल या फिर यशपाल। तो वन थर्टी नाइन का आपका उत्तर होगा ए, देवेंद्र सत्यार्थी। नोट कर लीजिए। इनमें से पहला काव्य व्यंग लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई, रविंद्रनाथ त्यागी, शरद जोशी, बेढब बंसारी। 140 का आपका होगा डी, बेढब बंसारी। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, जिंदगी मुस्कुराई किस निबंधकार का संकलन है? बनारस दास चतुर्वेदी, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, देवेंद्र सत्यार्थी, लक्ष्मीचंद्र जैन। तो 141 का आपका होगा बी, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर। चलिए अगला प्रश्न, ठेले पर हिमालय किस निबंधकार की रचना है? मोहन राकेश, मनोहर श्याम जोशी, धर्मवीर भारती या फिर अभिमन्यु अनंत। तो ये है धर्मवीर भारती जी की, इसको भी नोट डाउन करिए। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है, आस्था के चरण में डॉक्टर नगेंद्र ने कुल कितने निबंधों का संकलन किया है या कि, कुल कितने निबंध संकलित हैं किसमें? आस्था के चरण में, जो किसके द्वारा लिखा गया है? डॉक्टर नगेंद्र जी के द्वारा। तो 86 का आपका उत्तर होगा डी, 101। ठीक है, यहाँ कितने क्वेश्चन बन गए आपकी। आस्था का चरण किसका लिखा? डॉक्टर नगेंद्र जी का।
कितने हैं? एक सौ एक। तो दो प्रश्न आपके आराम से यहाँ पर निकल गए। कौन सा संकलन डॉक्टर नगेंद्र के निबंधों का नहीं है? आलोक की आस्था, विचार और विश्लेषण, कामाध्यात्म, विचार और विवेचन। यहाँ पर भी डॉक्टर नगेंद्र जी के बारे में ही पूछा गया, नहीं है तो एक नहीं है, बाकी सब उन्हीं के हैं। तो एटी सेवन का ही सी, ये आपको बताएँगे। सबके आज आंसर मैंने आपको दिए हैं, लेकिन इसका आंसर आप मुझे देंगे, कामाध्यात्म किसका है। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। श्रृंखला की कड़ियाँ नामक निबंध के संकलन किसका लिखा हुआ है? प्रसाद जी का, महादेवी वर्मा, आगे डॉक्टर नगेंद्र। तो 88 का आपका उत्तर होगा बी, महादेवी वर्मा जी। इसको भी नोट डाउन कर लीजिए, ठीक है। अगला प्रश्न है, भारतीय नारी की दयनीय स्थिति का निरूपण किस निबंध संग्रह के निबंधों में किया गया है? श्रृंखला की कड़ियाँ, विपथगाय या त्रिशंकु या फिर आत्मनेपद। तो बताइए 89 का आपका उत्तर क्या होगा? इसका होगा ए, श्रृंखला की कड़ियाँ। अब देखिए दो प्रश्न आपके बन गए, श्रृंखला की कड़ियाँ किसका लिखा गया है और भारत की नारी की दयनीय स्थिति का इसमें निरूपण किया गया है। तो दो क्वेश्चन आपके यहाँ पर बन गए इसमें से, ठीक है। साहित्य सहचर किस लेखक का निबंध संकलन है? आगे हरिशंकर परसाई, हजारी प्रसाद द्विवेदी या फिर महादेवी वर्मा। तो इसमें हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का यह निबंध संग्रह है। तो इस प्रकार से आपके ये क्वेश्चंस हुए हैं। अब इन पे तो मत जाना आप, ये सीक्वेंस से मत जाना, क्योंकि जो क्वेश्चंस मुझे अच्छे लगे वही क्वेश्चंस मैं आपके लिए लेकर आई थी। तो वैसे कुल मिलाकर ये आपके 50 क्वेश्चंस हुए हैं। अगर वीडियो पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा like and like and share कीजिए, जिससे निबंध के जो प्रश्न हैं सभी तक पहुँचे। जो जानते नहीं है कि निबंध के क्वेश्चंस इस तरह के भी हैं तो उनको भी पता चल जाएगा कि निबंध के क्वेश्चन जो ढूंढते रहते हैं कि भाई ये क्वेश्चन हमें कहाँ मिलेगा कहाँ नहीं मिलेगा। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक एंड शेयर कीजिए, जिससे औरों का भी इसमें बेनिफिट हो।